अगर कोई कंटेनर ट्रांस्पोर्टेशन के दुवारा समंदर में गिर जाता है तो इसनों क्या खिया जाता है क्या वापस बाहर निकाल जाता है या फिर उन्हें वैसी छोड़ जाता है हमेशा क्लिए कुछ इंट्रस्टिंग जानने के लिए चैनल को सब्स्राइब कर देना वैसे जल्दी नहीं होता क्योंकि सबके सब कंटेनर एक दूसर लॉक होते हैं समंदर में तरफान आना के कारण कभी कंटेनर गिर भी जाते हैं एक सर्वेस से पता चला है कि साल में 2,000 कंटेनर पानी में डूब जाते हैं और ऐसा होने पर शिपके लोग कंटेनर को ऐसी ही क्योंकि इस कंटेनर का इंसुरेंस हो रखा होता है जिससे कंपनियों को कोई नुकसान नहीं होता जिसने कंटेनर समंदर में मचलियों का घर बन जाता है और कभी कभी तो यह कंटेनर तेरते तेरते जमीन पर आ जाते हैं जिसमें से लोग समान निकाल के पर घर ले जाते है झाल झाल झाल